10th standard science 2 7th chapter introduction to microbiology यह chapter का second video है first video मैंने यहां तक complete किया था ठीक है probiotics में treatment of poultry तक ठीक है second video we are continuing from bread page number 79 bread different types of breads are produced from flour of cereals अलग-अलग type का bread बनता है आटे से flour मतलब आटा आटा जो piece कर निकलता है दाना यहां पर गेहुं है bread गेहुं से कर जो आटा बनता है यहाँ चावल को piece कर ठीक है rice है गेहुं है barley है मेज है ठीक है यह सब cereals है इनको चक्की ब、「लते चक्की में पीस कर उनका आटा बनाया जाता है याने पाउडर किया जाता है उसको ठीके और फिर वो आटे को गूंद कर डॉज बनाया जाता है ठीके डॉज आटा गूंद कर गूंदा हूँ आटा जो पानी वगेरा डाल कर गूंद कर रोटी बनाने के लिए जैसा गूंदा जाता है वै वेकईस में कौण सी क्याटेग्री सेक्रो माइस सर्विस ठीके मिकश करते हैं और ऊर्शें करने छोड़ देते हैं due to fermentation of carbohydrate by yeast उसमें yeast carbohydrate जितना आटे में carbohydrate है उसको yeast ferment करके sugar और carbon dioxide में convert कर देता है और ethanol जो yeast डाला गया है वो flour के अंदर जितना carbohydrate है उसको sugar carbon dioxide और ethanol में convert कर देता है ठीके जिसकी वज़े से जो गुंदा हो आटा है यस्ट जाननी के वैसे यस्ट डाला हुआ है वो carbohydrate को जो flour में carbohydrate उसको sugar में carbon dioxide और ethanol में convert कर देगा तो carbon dioxide की वज़े से डॉच क्या होगा फुल जाएगा राइज हो जाएगा डॉच राइज अप ड्यू तू carbon dioxide carbon dioxide co2 co2 मतलब carbon dioxide को ऐसे डॉच फुल जाएगा जिसकी वज़से क्या होगा ब्रेट बिकम स्पॉंजी ब्रेट पॉंजी हो जाएगा soft and spongy compress is used in commercial bakery industries अब commercial bakery industries जो बड़े लेविल की बेकरी रहती है ठीक है जैसे ब्रेटानिया के बिसकेट है तो ब्रेटानिया की जो बेकरी है एक्जामपल दे रहा हूं मैं ब्रेटानिया की जो बेकरी और भी जो भी ऐसे कमर्शिल लेविल पे जो इंडस्ट्रियल लेविल पे बेकरी होती है जैसे विप्स ब्रेड ओल ओवर मॉंबई फेमस है बहुत विप्स ब्रेड ठीक है शालीमार ब्रेड तो यह सब का यहां पे सब कौन सा यूस्ट करते से कौम्ट इस इस एविलेबल इन ड्राइ ग्रानुलर फॉर्म फॉर डॉमस्टिक यूज़ और ये को घरेलो लेविल पे ठीक है डॉमस्टिक यूज़ के लिए ड्राइ ग्रानुश्युलर यिस्ट यूज़ होता है और इंडस्ट्री में गॉंप्रेश्ट इस यूस शयुज इस प्रेड यूस किया जाता है जो इस प्रेड के लिए उसमें बहुत सारे यूस फटन कंटेंट रहते हैं जैसे सहबार्ड रहता है रहता फाइं विटामीन्स उ इन रहते हैं ठीके दूटो दिस ब्रेड अधर प्रोडेक्स विद्धी हेल्प आफ इस बिकम नूट्रीटिव और जिसकी वज़े से ब्रेड या कोई भी प्रोड़क्त बना रहे हैं यह इस यूज करके वह बहुत नूट्रीटु वाले इंग्रीडेट लाइएं इसके अलावा इंग्रीडेट लाइब वेनिगर सोया व्ञटोडियम ग्लुक। टामेट ठीक है जिसको अजनो मोटो भी कहते हैं जीनो मोटो इसके अलावा माइक्रोबियल फर्मेंटेशन के तुरू और भी बहुत सारी चीज़े बनाई जाती है जैसे विनिगर, सोया सॉस, मोनोसोडियम ग्लुटामेट, ठीक है, मोनोसोडियम ग्लुटामेट को अजीनो मोटो कहते हैं, ठीक है, यह सारी चीज़े चाइनीज फूड में यूज होती है, ठीक है, यह भी माइक्रोबियल फर्मेंटेशन से बनाई जाती है, तो इसमें पहला हाव तू मेक वेनिगर, वेनिगर कैसे बनता है, वेनिगर ठीक है, वेनिगर is used in each country of the world to impart salt taste to food, material and for preservation of pickles, sauce, ketchup, chutneys, etc. All over the world, वेनिगर यूज होता है, salt taste produce करने में, खाने में, थोड़ा सा salt taste produce करने के लिए, वेनिगर all over the world, पुरी दुनिया में यूज होता है, इसके अलावा वो preservation के लिए भी यूज होता है, preservation मतलब लाइफ बढ़ाने के लिए, यानि आप pickles में डालोगे वेनिगर को तो वेनिगर पिकल्स जल्दी खराब नहीं होगा, चार-चार-चे-छे मैने तक वो फ्रेश रहेगा, उसमें फंगस नहीं लगेगा, क्यूंकि प्रिजरवेटिव डाला हुआ है, आप देखो दुकान से कैचप लाते हो, टमैटो कैचप, मैगी टमैटो कैचप, किसान टमैटो कैचप, तो वो जल्दी स्पॉइल नहीं होता है, क्योंकि अंदर प्रिजरवेटिव डाला होता है, यानि कीट नाशक ठीके, कीट नाशक नहीं बोलेंगे उसको प्रिजरवेटिव रहता है, यानि anti-mikrobial substance, जो microorganism के growth को allow नहीं करता है, वैसा प्रिजरवेटिव तो क्या डाला जाता है, प्रिजरवेटिव के तोर पर वेनिगर, जो Chinese स्ट्री सी ओओ एच इथेनौल यहां तक कंप्लीट हो गया वेनिगेपा नेक्स्ट इथेनौल एन अलकोहल इस ऑप्टेंड वा फर्मेंटेशन आफ कार्बन डियोकसाइड लाइक फ्रूट जूसेज मैपल सिरॉप शुगर मोलैसे स्टार्च स्टार्च आफ रूट इक इथेनौल एजेन ऑल्कोहल के ग्रूप में इथेनौल और प्रोपेणौल स्टेनौल एफ्ट्रक्रोंस लेहेंगेगेशन वाला नाम बता रहा है तो चू luck फ्रूट वाला जो मेंबर है वह हे इतेनौल क्योंत यहीं चानौन कांबं कमपा H जाते हैं कारबन कंपाउंट जैसे फ्रूट जूसेस या मैपल सिरप या शूगर मॉलासिस यह सब सब्सक्राइब को चैसराइब किया जाता है यह स्टार्च फ्रूट का स्टार्च फ्रूट तो आपको मैं ग्जामपल दोंगा पॉटैट्व प्रूटाफ पर हैँ अधिए हैं शूसीज्यृत है शक्कर के आप बोल सकते हो सुगर मुलासेज ओशुगर के दाने घी के मैपल सिर फिके मैपल सिर फ्रूट जुस यहесяb को होको करेंगे किसकी मदद से फॉर्मेंट करेंगे इस की मदद से इसकािका हे से लिerson लिएक्रोम ऐस सबस्कूइस सेहरिए इससे हम लोग फर्मिंट करते हैं और बनाते इथेनौल क्या बनाए जाता आहे झरूर जो एक टाइप का यह जो अलकोहल है ठीक है अलकोहल अब आपने सुनाई होगा कि वाइन बनती है वाइन वाइन शुगर या ग्रेप जूस से ग्रेप वाइन बनती है राइस से राइस वाइन बनती है एक्सेटरा तो वह यही प्रोसेस है ठीके mixture of bacterial strain like actobacter, glucanobacter is mixed with ethanol for its microbial degradation फिर इसके बाद ethanol के अंदर यह बैक्टेरियाज एड कर सकते हैं एड के जाते हैं जिसका नाम है actobacter और glucanobacter यह बैक्टेरिया इथनॉल में एड के जाते हैं acetic acid and other byproducts are obtained through it और उससे फिर क्या मिलता है acetic acid मिलता है और दूसरे एक्सेटरा प्रोडक्स मिलते है byproducts एक्स्ट्रा प्रोडक्स ठीके acetic acid plus some product मिलते है acetic acid is separated from mixture to by rarefaction और rarefaction करके acetic acid को अलग कर देते हैं mixture से acetic acid is bleached with the help of potassium ferrocide night फिर acetic acid को potassium ferrocide night से bleach करते हैं then it is pasteurized finally very small quantity of SO2 gas is mixed to produce vinegar ठीके तो पूरा production of vinegar है ठीके यह पूरा production of vinegar कैसे produce हो रहा है तो पूरा process है कि vinegar कैसे बनता है तो start कहां से होता है सबसे पहले carbon वाले compounds सबसे पहले यहां से start हो रहा है from page number 79 last line सबसे पहले alcohol को ferment करते हैं ठीके alcohol alcohol obtained करते हैं carbon compounds को ferment करके ठीके carbon compounds जैसे के fruit juice maple syrup शुगर मुलासे starch root एक्सेटर यह सब को yeast यूज करके यह कौन सा yeast इसका नाम दिया है सारको सेखारो माइस सर्विस ठीके इसको यूज करके carbon compound को ferment करते हैं और ethanol बनाते हैं ethanol एक बार ethanol बन गया तो आगे का process यहां दिया है ethanol बनने के बाद उसके अंदर क्या डालते है bacteria bacterial strain कौन से बैक्टेरिया डालते हैं actobacter और glucanobacter ठीके ethanol के साथ mix करते हैं ताके ethanol डिग्रेड हो ethanol डिग्रेड होने पर क्या produce होता है acetic acid acetic acid और कुछ दूसरे product form होते हैं ठीके फिर rarefaction करके acetic acid को अलग मतलब अलग करते है separate कर देते है रारी फैक्षिन मतलब एक process है जिसके through a process through which the density of a substance is increased ठीके air या air या light के through ठीके separate करते है all right acetic acid को it is a process all right एक process is simple जो acetic acid को separate करते है अधर byproduct से यह process है जिसके through जिसके जिसकी मदद से acetic acid को दूसरे byproduct से separate किया जाता है उसके बाद जो separate होने का जो acetic acid मिलता है उसको ब्लीच करते हैं ब्लीच मतलब उसको purify करते क्लीन करते हैं किस से क्लीन करते हैं potassium pharocyanide से ठीके और फिर जो finally acetic acid मिलता है उसको pasteurize करते हैं pasteurize मतलब high temperature तक गरम करते हैं और फिर cool होने रखते हैं this is called pasteurize pasteurize क्यों किया जाता है ताकि उसके अंदर जो भी live bacteria etc हो वो किल हो जाए ठीके फाइनली वेरी स्मॉल कॉंटिटी आप एसो टू गैसे मिक्स और लास्ट स्टेप में क्या करते हैं जो भी acetic acid निकला है उसमें थोड़ा सा एसो टू गैस मिक्स करते हैं और जो प्रेड्यूस होता है वो है वेनिगर याने वेनिगर में क्या है acetic acid acid को rare effect मतलब rare effect करके बाइप्रोडक्स से अलग किया है acetic acid कहां से बना iTH-,融ल कैसे बना कार्बन कंपाउंड से कार्बन कंपाउंड को UP की मदद से फर्मेंड किये तो इल्दैनौल बना यह इंतनौल में एक्टोबैड़ ग्रु नู aklair की यह दो बैक्टेरिया डाले तो प्रोडक्ट से अलग कर दिया और अलग निकाला फिर यह को ब्लीच किया किसे ब्लीच मतलब प्यूरिफिकेशन किया किसकी मदद से प्यूरिफाई किया पोटेशियम फैरोसाइनेट्स और फिर उसको प्रेस्चुराइज किया ताके उसमें कोई यिस्ट या लाइब बैक्टेरिया वह निकल जाये और फिर उसको फाइनली उसमें थोड़ा से एसटू गैस मिक्स किये और जो बना प्रोड़क्ट हो है वेनिगर आपको समझा सोया सॉस के लिए फ्लार और वीट और राइस तो वेनिगर के लिए फ्रूट जूसता या शुगर मॉर सेस ते आपने देखा यहां पर दूसरा के लिए व्लार ऑs वीट और राइस आठाल्स या चावल का अठाल लेते ईयो दाला क्याल्स जाता है क कि अ फाइंटके और उसको कि कि मदद करते हैं यह हम या चावल को और मिला फ़र्मेंट करते हैं कि की मदद से fungus कौन सा fungus एस्परगिलिस औरी जे एस्परगिलिस औरी यह पिक्चर दिया देखो यह इमेज एस्परगिलिस औरी जे का यह फंगस यूज करते हैं फर्मिंट करने के लिए ठीके चावल या गेहुं के आटे को सोया बीन के साथ क्या बनाने के लिए सोया सॉस आइओप समझा यह रेडियूस किया हुआ है रेडियूस ठीके और यह यह नाम पड़ा ना सैकरो माइस सर्विस यह उसका यह कॉफी के सीड्स जो यहां पर ओमिट कर दिया गया है उसका नाम दिया और यह भी कोका इसको निकाल दिया गया है नेक्स्ट सम इंग्रीडियन्ट बेवरेजेस प्रोडक्शन ठीके कुछ खास इंग्रीडियन्ट जो बेवरेज के प्रोडक्शन में लगते है यह उसका फीगर है सौरी यह मैं रीड कर लिया बेवरेज तो आपको पता है जो हम लोग चाए कहते है बिवरेज इस एल रैट सौनेक्स क्वेशन विच फॉंक्शनन अ पर vibes यह एंजयма के यूमेन के डाइजेस्ट इस्टम में जो एंजाइम रहते हैं वो क्या फंक्षिन परफॉर्म करते हैं अफकॉस डाइजेशन और फूर्ड मटिरियल नेक्स्ट गिव दे नेम ऑफ सम सच एंजाइम कुछ एंजाइम का नाम बोलो तो एक तो टंग के नीचे है सलाइवा एंजाइम का नाम है सलाइवा जो हमारी टंग के नीचे से निकलता है फिर हमारे श्टमक में पैपसीन है बहुत सारे । इसे मैंने दोके नाम बता दिया सलाइवा पैपसीन शाहद आगे होगा तो देखते है नेक्सT Microbial enzyme Nowadays instead of chemical catalyst Microbial enzymes are using chemical industries आज के जमाने में क्या हो रहा है Chemical catalyst नहीं यूज कर रहे उसकी जगह क्या यूज करते है Microbial enzyme यूज करते है Chemical industries में कोई भी reaction process Fast up करने के लिए catalyst नहीं यूज करते है उसकी जगह Microbial enzyme यूज करते है छेखो reaction प्रेक्शन स्पीड अप करने के लिए कैल स्क्राइब पहले लेगन अभी क्या होता है उसकी जगा का microbial enzyme use करते हैं, microorganism से produce किया हुए enzyme, this enzyme active at low temperature, इसका फाइदा यह है कि enzymes low temperature पे भी काम करते हैं, मतलब low temperature भी यह enzymes active रहते हैं, शांत नहीं रहते हैं, catalyst को high temperature लगता है, बट enzyme low temperature पे भी active रहते हैं, pH and pressure due to which energy is saved and erosion proof instrument are also not necessary, और catalyst में यह सब चीज़े लगती है, pH और pressure लगेगा, यहां पर enzyme में न pH का कोई problem है न pressure रहा है, जिसकी वज़े से बहुत सारी energy भी बच जाती है, और erosion proof instrument are also not necessary, और ऐसे instrument भी नहीं लगते हैं, जो erosion create करें, मतलब erosion का भी problem नहीं, जैसे chemical use करेंगे, तो erosion होगा, erosion मतलब movement of particle from one place to another, यहां पर erosion proof instrument का भी कोई use नहीं, enzymes carry out specific process, hence unnecessary byproduct are not formed due to which expenses on purification are minimized, देखो enzymes direct काम करते हैं, enzymes specifically process करते हैं, मतलब एक target पर direct काम करते हैं, जिसकी वज़े से extra byproducts बनते हैं, extra byproducts नहीं बनते हैं, तो purification का खर्चा बच जाता है, जैसे हमने यहां पढ़े, देखो first में, vinegar में, acetic acid के साथ कुछ byproduct बनते हैं, तो byproduct को purify, यह acetic acid को purify करके यह byproduct को अलग निकालना है, तो rarefaction में पैसा खर्चा होगा, bleaching में पैसा खर्चा होगा, लेकिन microbial enzymes जब use होते हैं, तो यह सब खर्चे भी थोड़े बच जाते हैं, मतलब purification का खर्चा कम हो जाता है, वो करना पड़ता होगा purification, बड़ जितना chemical catalyst use करके purify करना पड़ेगा, उतना यहां पर नहीं होता, कम खर्चे में काम हो जाता है, ठीके, in case of microbial enzymatic reaction, elimination and decomposition of waste material is avoided, an enzyme can be reused, microbial enzymatic reaction में, microorganism use करके enzymatic reaction होता है, elimination and decomposition of waste material is avoided, ठीके, उसमें क्या, elimination and decomposition, microorganism के enzymatic reaction से, elimination and decomposition, यह elimination वही है purification, या फिर by-product अलग करना, अलग करने का खर्चा और decompose करना, ठीके, waste material, देखो reaction में कुछ waste material produce होगा, ठीके, वह waste material को product से अलग करना, और फिर उसको decompose करना, तो decompose पहले कैसा किया जाता था, रीवर में डाल दिया जाता था, इंड़स्ट्री से जो waste निकलता है, उसको rivers में या फिर land में कहीं पर करो, तो यहां पर वह सब की भी जरुरत नहीं पड़ती, क्यों कि नाचरल ही होता है, माइक्रोबियल एंजाइमेटिक रियक्शन से, एलिमिनेशन और डीकंपोजिशन और वेश्ट माटिरियल इस अवोइड़ यह भी बच जाता है, नहीं करना पड़ता है, ठीके, एंजाइम कें भी रियूज, इसके अलावा एंजाइम वेश्ट नहीं होता है, उसको भी हम लोग रियूज कर सकते हैं, मतलब एक ही एंजाइम बार बार कहीं रियक्शन में यूज होगा, ठीके, इसके लिए ऐसे एंजाइम को क्या बोलते हैं, अगर कैटलिस्ट यूज करके रियक्शन करते हैं, तो वेश्ट मटिरियल प्रड्यूज होगा, तो उसको डिकम्पोजिशन करने का एक है, ठीके, और उसको एलिमिनेट करने का भी, मतलब रियक्शन को प्यूरिफाई करके, उसको एलिमिनेट करना, सप्रेट करना भी घैडे के, वेश्ट प्रड़क को निकालना, सप्रेट करना, और डीकम्पोज करना, ये दो प्रॉब्लम बच जाएंगे, माइक्रोबियल एंजाइमेटिक रियक्शन की वज़े से, ठीके, और तीसरा और एक फाइदा ये, कि एं हैं संच, एंजाइम्स एको फ्रेंडली, इसके लिए ऐसे एंजाइम्स को क्या कहते हैं, इको फ्रेंडली, ठीके, नेचर फ्रेंडली, सम एक्जाइम्पल आप माइक्रोबियल एंजाइम्स आर, ऑक्सी रिड़क्टेस, कुछ एक्जाइम्पल है, माइक्रोबियल केस एक्सेटरा ठीके नेक्स यहां तक समझा आपको नेक्स्ट अभी डिटर्जेंट में भी डाला जाता है देखो एंजाइन प्रोसेस ऑफ डर्ट मख रुमूवल ऑकाज़ेट लो टेंप्रेचर टू ड्यू टू मिक्सिंग ऑफ एंजाइन विद डिटर्जेंट अगर डिटर्जेंट में जब कपड़े धोएंगे तो पानी गरम नहीं थंडा पानी रहेगा तो भी आसानी से गंदगी क्लीन हो जाएगी क्यों क्योंकि वह डिटर्जेंट में अखर एंजाइम मिक्स किया हुआ है तो नेक्स्ट ग्लूकोज और फ्रुक्टोस सिरॉप्स कैन ब अप्टेंट फ्रॉप्स कॉन कॉन फ्लाबा एक्शन ऑफ एंजाइम इसके अलावा एंजाइम के एक्शन से ग्लूकोज फ्रुक्टोस सिरॉप्स निकाला जा सकता है कॉन के आटे से कॉन मकाई मकाई के आटे से मक्का के आटे से ग्लूकोस फ्रुक्टोस सिरॉप एक्ष् of enzymes, obtained from bacilli and streptomyces, अब यह enzyme किसे यह bacteria का नाम दिया है, यह दो bacteria से जो enzymes आता है, ठीके, bacilli और streptomyces यह दो bacterial strain है, इससे जो enzymes आएगा, उसकी मदद से corn flour, corn flour से क्या निकाला जा सकता है, glucose and fructose, syrups, microbial enzymes are used in various industries like cheese, plant extracts, textile paper etc, इसके अलावा microbial enzymes कहा यूज होता है, cheese industry में plant extracts, textile leather paper etc, ठीके, देखो यह question है, इससा आ सकता है, what are the good effect of enzymes, microbial enzymes, या why microbial enzymes are more preferred than chemical catalyst, या ऐसा भी question आ सकता है, state 3, state 3 uses of enzymes, state 3 good effect of enzymes, uses भी आ सकता है, तो 3-4 uses, यहां पे 6-7 uses है, खीके, 5-6 good uses है, क्या, एक तोड, low temperature पे, detergent से, detergent में mix करने से dirt में remove हो सकता है, फिर enzyme की मदद से glucose और frictus syrup निकाला जा सकता है, corn flour से, ठीके, फिर उसके और बहुत सारे फाइदे हैं, यह eco-friendly रहते हैं, enzymes, इसमें elimination और decomposition का किच-किच नहीं है, tension नहीं है, microbial enzymatic reaction में, और purification का भी खर्चा expenses, खर्चा minimize हो जाता है, तो बहुत सारे, क्यों, क्यों ऐसा जब होता है, क्यों enzyme chemical catalyst से better है, क्योंकि enzyme low temperature पे भी active रहते हैं, enzyme low temperature भी active रहते हैं और pH और pressure से उन पर कोई effect नहीं पड़ता, इसकी वज़े से, उस enzyme यूज़ करने से energy बचती है, ठीके, और ऐसे instrument यूज़ नहीं करने पड़ते हैं, जो erosion proof हो, ठीके, जो erosion proof हो, ऐसे इसकी जरुरत ही नहीं पड़ती है, I hope आपको समझा, next, next यह reduce किया गया है, this is some question जो reduce किया गया है, फिर यहाँ पे कुछ दिया, organic acid in various commercial products, we are on page number 81, organic acid used in various commercial products and microbes useful for the same, तो कुछ organic acid का नाम यूज़ दिया है, और कौन से microbes use होते हैं और उससे क्या बनता है, ठीके, तो पहला, sugar या beet molasses, sugar शक करके molasses या beet, sugar molasses, sugar के इंसे निकलेंगे, beet, beetroot आपको पता होगा, सल्जम कहते हैं, या ammonia salt से, यह sources है, यहां से कौन सा microbes use करेंगे, ब्रेवी बैक्टेरियम या, कोरियोनो, कोरियो बैक्टेरियम, ठीके, यह यूज़ करके, क्या बना इसा सकता है, यह को, sugar, beet molasses और ammonium salt, यह सब में, यह microorganism डाल कर, हम लोग क्या निकाल सकते हैं, L-glucomatic acid, L-glutamic acid, sorry, L-glutamic acid, और L-glutamic acid कहां यूज़ होगा, monosodium glutamate बनाने में, जिसको agenomoto कहते हैं, जो Chinese food में डाला जाता है, ठीके, फिर दूसरा, sugar molasses और salt में, यह fungus डाले कर, यह microscopic fungus है, ठीके, यह bacteria दोनो, bacterium, bacterium, यह fungus है, aspergillus, nigger, यह fungus को sugar molasses और salt में डालेंगे, तो क्या बनेगा, इसके, यह fungus इसको degrade करेगा, और क्या produce होगा, citric acid, citric acid कहां कहां यूज होता है, drinks में, drinks, दारू, ठीके, drinks, toffee, drinks वो भी हो सकता है, वैसे तो यह cold drinks, cold drinks तो सुना ही होगा न, अपने Pepsi, Thumbs Up, Coca-Cola, etc, toffees, chocolates, production, etc, next, third में sources क्या है, glucose, constip, glucose या constip यूज करेंगे, तो क्या होगा, glucose या constip liquor में, यही fungus दालेंगे, तो gluconic acid बनेगा, जो कहां यूज होता है, production of minerals, जो as a supplementary यूज होता है, जो calcium के syrup आते हैं, या iron के syrup आते हैं, या tablets आती है, गोलियां, वहां यूज होता है, ठीके, next, molasses, constip, molasses या constip liquor, उसमें क्या डाला जा रहा है, lactobacillus, delbruki, तो क्या produce होगा, lactic acid, यह microorganism को इसमें डालेंगे, तो lactic acid produce होगा, जो कहां यूज होता है, vitamins के production में, production of vitamins and sources of nitrogen, last, molasses कौन steep liquor, इसमें asphagillus, यह भी एक fungus है, लेकिन कौन से है, asphagillus itaconeus, ठीके, तो इससे क्या बनेगा, itaconic acid, itaconic acid, जो कहां यूज होता है, paper, paper बनाने में, plastic बनाने में, plastic industries में, textile कपड़े की industry में, यह gum के production में use होता है, I hope आपको समझा, next, what is xentan gum, that imparts thickness to your favorite ice cream, pudding, chocolate, milk, shake, chocolate drink, instant soup, etc, अब यह xentan gum क्या है, ठीके, देखो xentan gum, ice cream में डाला जाता है, है, जिससे ice cream गाड़ी हो जाती है, pudding में डाला जाता है, chocolates में डाला जाता है, milkshake में डाला जाता है, chocolate drinks में डाला जाता है, और जो soups होते है, instant soups, चाइनीज सूप और एक्सेटरा, नौर सूप जो टीवी में डाता है, उसमें जेंटान गम डाला जाता है, तो है क्या जेंटन गम, this gum is obtained by fermentation of starch and molasses with the help of of zentamona species, ठीके यह जेंटन गम कैसे बनता है, थोड़ा सा जूम कर लू, साइड में न, अच्छा यहां पर एक image दिया है, देख लो आप यह fungus का image है, aspergillus nigger इदर है, यह जो fungus है न, aspergillus nigger तो उसका image दिया है, ठीके, आच्छा next, so यह यह gum कैसे produce होता है, तो यह gum by fermentation of starch and molasses, starch और molasses को जो potato में starch रहते हैं या rice starch या potato molasses को ferment करते हैं, किसकी मदद से ferment करते हैं, zentamona species की मदद से, ठीके, it is very useful due to properties like solubility in hot and cold water, high density, etc., इनकी property क्या रहती है, कि solubility, hot and cold water में solubility अलग-अलग रहती है, और घनापन जादा रहता है, जेंटान गम का, it is used for production of pigments, fertilization, weedicide, textile, pigments, toothpaste, high quality, paper, etc., और कहां यूज होता है, zentamona pigments बनाने में, जो food color डालते है, food pigments, या फिर textile pigment, कपड़ों को जो रंग चड़ाते हैं, खाने में जो रंग डालते हैं, या कपड़ों पर रंग चड़ाते हैं, वहां पर use होता है, weedicide, जो जंगली grass, जो खेतों में उपती उसे weeds कहते हैं, तो वह जंगली घास ना होगे, उसके लिए weedicides डाला जाता है, weedicides बनाने में जेंटा गम यूज होता है, इसके अलावा fertilizer, जो खाद बनती है खेतों में जो अच्छे से crops होगे उसके लिए जो खाद बनती है fertilizer उसमें भी जेंटान गम यूज होता है, फिर हम जो toothpaste यूज करते हैं ब्रश करने के लिए उसमें भी जेंटान गम यूज होता है, इसके अलावा अच्छी quality के paper बनाने में भी जेंटान ग processing, microbial processing करके जो substance पाए जाते हैं और उनका क्या रोले, तो पहला citric या malic या lactic acid, citric acid या malic acid या lactic acid, तो यह कहा आता है to impart acidity, इसको food में acidity बढ़ाने में या बनाने में यूज किया जाता है, दूसरा glutamic acid या lysine या tryptofan, यह कहा यूज होता है, protein binding, ठीके, बॉड़ी में जो protein binding होता है, वहाँ पे यह सब यूज होता है, और impart acidity, food में या कोई acidic drink है, उसमें मतब acidity बढ़ाने में, next, nicine और netamycin, यह है microbial restrictor, याने microbial को grow होने से रोकता है, nicine या netamycin, ascorbic acid, vitamin C जिसे कहते हैं, या vitamin B12 या vitamin B2, यह सब क्या है, antioxidant है या vitamins की तरह यूज होते हैं, बीटा, carotene, lycofines, xentanese, lutein, ठीक है, यह सब microbial, यह सब enzymes के नाम है असल में, जो microbial processing से निकलते हैं, यह सब क्या है, यह सब edible color है, edible मतलब खाने में, खाना, जोचको हम खा सकते हैं, याने ऐसा color जो खाने में डाला जा सकता है, देखो न, मम्मी कभी खाना बनाती तो red बनत है, या hotels का आप मुश्कली खाना देखा, उसमें edible color डाला जाता है, खाने वाले colors, ठीक है, edible colors, यह सब enzymes से बनते हैं, ठीक है, next, polysaccharides या glucolipid, polysaccharides यह क्या है, emulsifier, polysaccharides या glucolipids क्या है, emulsifier, emulsifier मतलब ice cream और cake में डाला जाता है, उसको जमाने के लिए, ice cream, cake, jellies, jelly जो Shopify, vanilline, ethyl, ethyl, butyrate, याने fruit flavor, peppermint flavor, essence of various fruits and flowers, यह सब कहां यूज़ता है, as a essence, यह सब खाने में डाला जाता है, जिससे खाने में खुश्बू, खाने में smell आता है, ठीक है, flavor आता है, flavor, essence मतलब flavor and taste, all right, last is, Xelitol या Aspartame, Xelitol या Aspartame, यह क्या है, artificial sweetener, low calories वाला, यह मिठा, खाने की चीज़ों को मिठा करने में यूज़ता है, लेकिन इसमें calories, sugar से कम होती है, बहुत कम होती, तो आपने वो देखा होगा, sugar free, etc., वो सब इससे, मतलब यह enzyme की मदद से बनता है, ठीक है, artificial sweetener, I hope आपको य number 81, next page is 82, next, what do you mean by antibiotic, antibiotic क्या है, तो answer या है, second, which precaution should be taken about their consumption, antibiotic खाने के लिए कौन से कौन से precaution जरूरी है, देखां, antibiotic मतलब, body में जो harmful microorganism है, उसको kill करेगा, antibiotic मतलब, microorganism को kill करेगा, या उनके growth को बढ़ने नहीं देगा, उनके growth को control करेगा, that substance, that medicine, that chemical is called antibiotic, अब answer में देखो, many disease of human and other animal have to be controlled due to antibiotics, इंसानों में बहुत सारी बीमारी और जानवरों की भी बहुत सारी बीमारी कंट्रोल कर सकते हैं, किसकी मदद से, antibiotics, antibiotics कहां से आता है, obtained from different type of bacteria and fungi, antibiotics, bacteria और fungi से बनाया जाता है, बैक्टेरिया और fungi के मदद से antibiotic बनाया जाता है, यह antibiotic, body में, body में जो बीमारी है, ठीके, उसको, इंसानों के या जानवर के उसको control करता है, antibiotic like penicillin, cephalosporin, cephalosporin, monobacterium, bacteriocin, erythromycin, gentamicin, neomycin, streptomycin, tetracycline, vencomycin, etc. I used against various strains of gram positive and gram negative bacteria, ठीके, यह सारे antibiotic के नाम है, जो कहां यूज होते हैं, gram positive और gram negative bacteria को kill करने में, ठीके, या उनके growth को stop करने में, अब यह gram positive यह बैक्टेरिया के category आप समझ लो, फिलाल इतना, क्योंकि आगे के standard में है, ठीके, देखो, bacterias are two types, broad spectrum, antibiotics are two types, broad spectrum, narrow spectrum, broad spectrum, बहुत सारे bacterias को affect करता है, narrow spectrum, खास तरीकी के bacteria को affect करता है, तो फिलाल आप इतना याद रखो, gram positive, gram negative type के bacterias है, और इनको kill करने में, या इनके growth को slow, या बंद करने में, रोकने में, यह सारे antibiotic यूज होते हैं, reformycin is effective against tuberculosis, ठीके, इसके अलावा, reformycin एक antibiotic है, जो किसमें यूज होता है, TB, tuberculosis, TB की बिमारी, ठीके, इतना ही दिया, एक छोटा सा paragraph दिया, antibiotic और आगे इसमें कुछ detail नहीं है, बस इतना ही दिया है, तो मैं इसके लिए इस नहीं बता रहा हूं, वरना antibiotic पे पूरा, बोलते ना, एक पुरी book खतम हो जाएगी, ठीके, तो वो microorganism का fuel में क्या रोल है, ठीके, वो ही petrol, diesel, gas, जिस पे भी गाड़ी चलेगी या घर में जो gas का चूला जलता है, वो सब fuel है, तो वो सब microorganism का fuel बनाने में क्या रोल है, देखते हैं, gaseous fuel, methane can be obtained by microbial anaerobic decomposition of urban, agriculture and industrial waste, ठीके, देखो यहाँ पर थोड़ा सा जूम करूँ, पहले picture देख लो, किसका दिया है, यह yeast का photo दिया, yeast, जो क्या नाम है, इसका सेक्रोमाइस इस ओर राइट, ठीके, नेक्स्ट, देखो वापस, घर में जो gas यूज होता है, gaseous fuel, जैसे methane जो हमारे घर में red cylinder में आता है, ठीके, या pipeline के तुरू आता है, यह जो fuel है, gaseous fuel, यह कैसे obtained होता है, by microbial anaerobic decomposition, microorganism का बिना oxygen वाला, यह कम oxygen से decomposition किया जाता है, किसको decompose किया जाता है, urban waste को, या agriculture waste को, या industrial waste को, urban शहर का कच्रा, शहर की गंदगी, agriculture खेत का कच्रा, और industries का जो भी कच्रा है, इसको microorganism की मदद से decompose करेंगे, anaerobically, यानि without oxygen, या with less supply of oxygen, तो क्या बनेगा, methane, methane क्या है, fuel है, gaseous fuel, methane जो gaseous fuel है, वो कैसे बनता है, microbial anaerobic decomposition से, of, microbial anaerobic decomposition किया जाएगा, किसका, urban, शहर का, खेती का, या industrial waste का, तब जाके यह बनेगा, क्या बनता है, methane, methane जो fuel है, gaseous fuel, second, ethanol and alcohol is a clean smokeless fuel, obtained during fermentation of molasses by yeast saccharomyces, second, ethanol, जो alcohol का एक हिस्सा है, ठीक है, alcohol का एक derivatives है, है, एक member है, यह एक smokeless fuel है, यह एक ऐसा fuel है, जो धुआ नहीं होता, जिसमें जरा भी smoke नहीं produce होता, धुआ नहीं होता, ठीक है, यह कैसे obtained होगा, जब sugar के molasses, यह कोई भी molasses को yeast saccharomyces, यानि इस से, यह, यह, यह से क्या करेंगे, इसको, fermentation करेंगे, तब ethanol होगा, ठीक है, थर्ड, hydrogen is considered to be the fuel of future, hydrogen gas, sorry, hydrogen gas को future का fuel माना जाता है, मतलब आने वाला, अभी तक petrol है, diesel है, methane gas है, यह सब fuel अब तक हम use कर रहे है, फिर अभी CNG आया है, CNG, ठीक है, वैसा ही future में आने वाला fuel मान रहे है, hydrogen gas को, ठीक है, hydrogen gas कैसे produce होता है, hydrogen gas is released during bio photolysis of water, जब water break होता है, देखो water क्या होता है, H2O, ठीक है, जब natural, bio मतलब natural photolysis, जब naturally light के presence में water break होगा, H2 अलग, O अलग, ठीक है, 2H2 अलग, O2 अलग, यह उसका balancing अलग, यह balancing में मत जाओ, H2 है, तो H अलग होगा, O अलग होगा, इसको बोलेंगे, naturally bio fertilizes of water, ठीक है, और यह जो bio fertilizes of water, अपने अपनी होगा, यह किसके through होता है, photo reduction of bacteria, कौन करेगा इसको, bacteria perform करेगा reaction, इसको कहते है, photo reduction, देखो hydrogen gas, कब बनेगा, जब water को hydrolyze करेंगे, ठीक है, तब hydrogen release होगा, यह hydrogen को हम लगा as a fuel use कर सकते है, water को जब, अच्छा water, hydrolysis नहीं होगा, sorry, water को bio fertilizes करेंगे, याने natural तरीके से photo मतलब light, natural तरीके से breakdown of water in light, और यह जो bio fertilizes, यह process किसकी बज़े से होता है, है, किसकी मदद से होता है, bacteria, ठीक है, bacteria photo reduction करते है, यह जो future fuel है, यह भी microorganism की मदद से पाया जा सकता है, ठीक है, last, मतलब आज के वीडियो का last, I am stopping the video over here, फिर next part में फिर continue करेंगे, क्योंकर वीडियो है, across a 40 minutes, so this is the last paragraph of today's video, similar to fuel, various industrial chemicals are also produced through microbial process, fuel के जैसे ही, दूसरे भी industrial chemical produce होते है, microbial process याने microorganism की मदद से, एक्जाम्पल, various alcohol, acetones, organic acid, fatty acid, polysacrides, so यह सब chemical industries में use होते हैं, as a raw material, organic acid, fatty acid, polysacrides, alcohol, acetones, यह सब chemical industries में use होते हैं, as a raw material, और कुछ कुछ कहां use होते हैं, some of these are useful as a raw material for plastic and food products, ठीके, और कुछ plastic या food product के raw material में भी use होते हैं, I hope समझा आपको, ठीके, next, so next video में हम लोग biofield का production अच्छे देखेंगे, we have finished over here, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो share करो, ठीके, like, subscribe तो करोगे ही, होई जाएगा, automatic, जिसको वीडियो अच्छा लगा हो करेगा, ठीके, आगे का वीडियो देखना है, bell icon प्रेस करो एक्सेटरा बट शेयर करो, all right, thank you.